जो लोग सुबह उठकर स्नान नहीं कर पाए वैशाख मास में, वो तीन मई से पाँच मई, त्रयोदशी, चतुर्दशी और पूर्णिमा, तीन दिन सूर्योदय से पहले उठे और सुबह सुबह स्नान करें। जल, पोखर, नदी, कुआं, तालाब, बावड़ी, जो कुछ भी आपके इर्द गिर्द हो ठीक है, अगर नहीं भी हो तभी भी सुबह सूर्योदय से पहले उठकर स्नान करें। तीनों दिन अन्न का, जल का, सत्तू का दान करने से पूरे वैशाख मास में स्नान और दान करने का फल प्राप्त होता है। जो वैशाख मास में छाछ का दान करता है वह इस पृथ्वी पर विद्वान और धनवान होता है, ऐसा स्कंद पुराण में लिखा है। बुधवार त्रयोदशी, इस तिथि को दूध, दही, घी, शक्कर और शुद्ध शहद पांच द्रव्यों से भगवान की प्रसन्नता के लिए पूजा करनी चाहिए। आप अपने गुरु की कर लो भगवान समझ के, तब भी, भी वही बात है, वही फल मिलता है। पंचामृत से हरि को स्नान कराता है, संपूर्ण कुल का उद्धार करके विष्णु लोक में प्रतिष्ठित होता है। सायंकाल में भगवान विष्णु की प्रसन्नता के लिए शरबत का वितरण करना चाहिए। वैशाख मास के तीन दिन त्रयोदशी, चतुर्दशी और पूर्णिमा गीता जी का पाठ करें या विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करें तो अश्वमेध यज्ञ करने का फल प्राप्त होता है। तो वैशाख मास में जो लोग देख रहे हैं, जो आप सुन रहे हो, उन सबको वैशाख मास का तीन दिन का आखिरी का लाभ लेना चाहिए।